बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone, my name is Aqsa Syed, welcome back to my YouTube channel. आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं William shakespeare के एक प्ले जिसका नाम है the merchant of venice. ये जो स्टोरी है बेसिकली ये वेनिस के एक मर्चेंट के बारे में है और ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और काइंडली आप लोग स्टार्ट से लेकर इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा, स्किप नहीं करना आपने, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। ये एक ट्रैजिक कॉमेडी है बेसिकली। और काइंडली जो लोग चैनल पर न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, क्योंकि लाइक और शेयर तो बनता ही है, सब्सक्राइब भी बनता है, क्योंकि आपके लिए सब बनाया जाता है और बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। ओके, तो सबसे पहले हम देखते हैं इस प्ले की हिस्ट्री क्या है। William, ये जो प्ले था बेसिकली ये लिखा गया था, William shakespeare ने लिखा था अराउंड 1597 में। The merchant of venice ये एक कॉमेडी है, यानी जिसमें ट्रैजिक एलिमेंट्स भी हैं, ट्रैजिक कॉमेडी है। ये एक बिटर और डिटेस्टेड ज्यूइश मनी लेंडर के बारे में है जिसका नाम है shylork, और वो जो है रिवेंज लेना चाहता है एक क्रिश्चियन मर्चेंट से जिसने उससे लोन लिया था और उसका जो उस, उसने तीन महीने का उसे दौरानिया दिया था और वो जो है वो उसे पूरा नहीं कर पाता क्योंकि उसके जो शिप्स होते हैं वो कहीं खो जाते हैं, यानी कि समंदर में, तो इस वजह से मर्चेंट का जो कंट्रोवर्शियल और पेनफुल सब्जेक्ट मैटर है बेसिकली वो ये है कि ये प्रॉब्लम प्ले है that continues to ask a series of difficult questions and four hundred years after it was staged. Okay, after this हमारे पास आता है इसमें ये वाला आस्पेक्ट जिसमें Jews in Shakespeare time. Shakespeare के टाइम पे जो है ज्यूज़ नहीं थे। जब Shakespeare ने ये प्ले जो है लिखा था उस टाइम पे ज्यूज़ जो थे सिक्सटीन सेंचुरी में बहुत कम थे, अराउंड टू हंड्रेड जो है ज्यूज़ वहाँ वहाँ पे रह गए थे, जिनमें से वन हंड्रेड जो थे हिस्टोरियंस थे और उस टाइम पे क्रिश्चियनिटी ज़्यादा थी। तब भी Shakespeare ने लिखा। हालांकि Shakespeare ने कभी भी किसी और मुल्क का सफ़र नहीं किया, स्टिल उसने अपने प्लेज़ में यानी कि अब्रॉड उसने सफ़र नहीं किया था, जर्नी कभी भी, लेकिन स्टिल उसने अपने प्लेज़ में ये सब लिखा। लाइक ये जो है वेनिस जो है इटली का एक शहर है जिसमें जिसके बारे में इसने ये प्ले लिखा है। ओके, तो इसमें अगर मेन कैरेक्टर्स की बात की जाए तो फर्स्ट वन हमारे पास जो मेन कैरेक्टर है वो Antonio का कैरेक्टर है, जिसका जो कि मर्चेंट था वेनिस का। उसके बाद उसका दोस्त है bassanio जो कि Antonio का फ्रेंड है, और वो पोर्शिया एक और कैरेक्टर है मेन प्रोटैगनिस्ट जिससे वो प्यार करता है, ठीक है। और बाकी कुछ उसके फ्रेंड्स वगैरह हैं Antonio और bassanio के, लेकिन लोरेंजो जो है वो Antonio का फ्रेंड है और bassanio का, और वो प्यार करता है जेसिका से। जेसिका कौन है? वो shylork की बेटी है जिससे ये लोग लोन लेंगे। पोर्शिया जो है वो एक रिच हेयरिस है जिसके फादर ने उसके लिए बहुत ज़्यादा एक जायदाद छोड़ी हुई है और वो कुछ शर्तें रख के गया था कि मेरे मरने के बाद जो मेरे बेटे से शादी करेगा उसे कुछ पहेलियाँ होंगी वो सुलझानी पड़ेंगी। और नेरिसा जो है वो पोर्शिया की वेटिंग मेड है, जबकि वो प्यार करती है ग्रेटियानो से, और वो जो ग्रेटियानो है वो फ्रेंड है bassanio का। <clears throat> Shylork जो है ये एक रिच Jew है, <clears throat> सॉरी, मनी लेंडर, मनी लेंडर है, फादर है जेसिका का, ओके। और ट्यूबा जो है वो एक Jew है, shylork का फ्रेंड है, और जेसिका जो है वो डॉटर ऑफ shylork है, जो कि प्यार करती है लोरेंजो से और वो भाग जाती है उसके साथ। तो अगर हम इसकी सेटिंग की बात करें तो जो स्टोरी है वो इंटायरली जो है वो वेनिस में है, इटली के एक शहर में। Although there is no evidence that Shakespeare ever travelled abroad, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि shakespeare ने कभी भी ट्रैवल्ड अब्रॉड यानी नहीं किया, लेकिन स्टिल उसने अपने प्लेस के अंदर ये सारा कुछ, अ, जो है शो करवाया, जैसा कि इटालियन सिटीज़ ऑफ रोम हो गया, वेनिस हो गया, पाडुआ होगा, Verona, Mantua and Milan. All make appearances in Shakespeare play such as the Tempest में हुआ, टू जेंटलमैन ऑफ वेरोना में हुआ, मच अडू अबाउट नथिंग में हुआ, जूलियस सीजर में होगा और रोमियो एंड जूलियट में भी हुआ। अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी स्टोरी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं bassanio, जो मैंने आपको कैरेक्टर बताया, ये जो है, हाँ, ये फ्रेंड है Antonio का, लेकिन इसके पास ये पैसे के मामले में ज़रा तंग है, इसके हाथ तंग है पैसे के मामले में bassanio का। तो ये अपने फ्रेंड, अ, Antonio के पास जाते हैं, उसे कहता है कि तुम मुझे कुछ पैसे दे दो, क्योंकि ये प्यार करता है <clears throat> Portia से, वो जो एक मेन कैरेक्टर है। ये वेनेटियन, अ, ऑफ नोबल रैंक है बेसिकली bassanio, लेकिन वो जो Portia है वो एक अमीर है और जो है उसका फ़ादर जो है उसके लिए काफ़ी तादाद, काफ़ी जायदाद वगैरह छोड़ कर गया है, और Portia बेसिकली जो है ये उसे पटाना के लिए उसे रकम की ज़रूरत होती है bassanio को। तो bassanio जाता है अपने दोस्त Antonio के पास, Antonio से कहता है कि मुझे कुछ पैसे दो उधार। तो Antonio कहता है, Antonio के पास बाय हैंड उस टाइम पैसे नहीं होते, तो वो कहता है कि मैं तुम्हें अभी फ़िलहाल नहीं दे सकता क्योंकि मेरे शिप्स जो हैं समंदर में वो गए हुए हैं, वो आ जाएंगे ती-, तो मैं तुम्हें तब दे दूंगा, लेकिन फ़िलहाल ना तुम किसी और से उधार ले लो मेरा, मेरा कहकर, जब मेरे, मेरे शिप्स वापस आ जाएंगे तो मैं, क्योंकि इसने अपने शिप्स वगैरह ख़रीद रखे हैं इसके बहरे जहाज़ तो समंदर में क्योंकि वो सफ़र करते हैं, तो इसका सारा पैसा फ़िलहाल उधर है। तो इस वजह से फिर ये जो है इसे bassanio को और कोई पैसे नहीं देता। फिर ये एक, अ, अ, यानी कि उसके पास Jew के पास जाते हैं जिसका नाम होता है shylork। तो वो जो है पहले तो वो पैसे नहीं देता बिल्कुल भी, लेकिन उसका काम क्या है, काम ही पैसा देना है और सूद लेना है ये सब, तो वो पहले नहीं दे रहा होता। फिर वो जब Antonio जाता है तो वहाँ पे वो कहता है कि तुम्हें शर्म नहीं आती, Antonio जाके उसकी बेइज्जती कर देता है कि तुम्हें शर्म नहीं आती कि तुम सिर्फ पैसे मतलब हमसे उधार हमें पैसे नहीं दे रहे तुम, मैं दे दूँगा। वो कहता है अच्छा मैं वो ना गुस्सा करने के बजाय ना वो एक शर्त रख देता है। वो कहता है कि अच्छा ठीक है, मैं तुम लोगों को ना तीन हज़ार ducats दे देता हूँ, लेकिन ना इस शर्त पे कि, कि तीन महीने तक तुम लोग लौटाओगे, और अगर तीन महीने तक तुम लोगों ने ना दिया तो मैं Antonio का यानी कि पाउंड ऑफ फ्लैश काट लूँगा, यानी मैं उसके जिस्म से गोश्त का टुकड़ा जहाँ से मेरा दिल चाहेगा मैं एक पाउंड काट लूँगा। तो वो Antonio राज़ी हो जाता है। वो कहता है कि क्योंकि मेरे तो शिप्स जो है तीन महीने से पहले पहले इंशाल्लाह वापस आ जाएंगे।
तो इस वजह से अब यहाँ पे ये तीन हज़ार ducats लेकर चले जाता है। अब इधर से जो पोर्शिया होती है और आ, उसकी मेड होती है, उस वो जो है bassanio के जो मेड होती है उसकी वो bassanio के फ्रेंड के साथ जो है उसकी सेटिंग हुई होती है, यानी वो उससे प्रेम करती है और वो आपस में शादी करते हैं। लेकिन जो उधर से पोर्शिया के रिश्ते आ रहे होते हैं, अब वहाँ पे किस्मत आजमाई के लिए काफ़ी सारे जो हैं ड्यूक ऑफ एरागोन भी आता है, वो भी आजमाता है। तो उसने अब उसके बाप ने जो पहेलियाँ छोड़ी थी उसने कहा था कि जो भी आएगा उसे शादी करने के लिए वो इन पहेलियों को पहले सुलझाएगा, उसके बाद उसे शादी करेगा, अदरवाइज़ नहीं कर सकेगा। तो अब इधर से तो पोर्शिया ने तो उम्मीद ही छोड़ दी होती है कि अब तो कोई भी, क्योंकि जो भी आता था वो सही से पहेली सुलझा नहीं सकता था। अब पहेली वो क्या थी बेसिकली, वो ये थी कि उसने तीन बॉक्स छोड़े थे। उसने कहा था एक में गोल्ड होगा और एक में सिल्वर था और दूसरे में लेड का बॉक्स था। वो कहता था जो भी लेड का बॉक्स चूज़ करेगा वो पोर्शिया से शादी करेगा। लेकिन जो भी आता था किंग ऑफ एरागोन जो था, प्रिंस ऑफ एरागोन, तो वो आया तो उसने जो है गोल्ड का बॉक्स चूज़ किया। तो इस तरह से किसी और ने सिल्वर का किया और जो है कोई भी लेड का नहीं करता था। तो अब यहाँ पे ये जो bassanio है, क्योंकि ये पैसा वगैरह ले गए हैं और ये पोर्शिया के साथ वहाँ पे पोर्शिया भी इसके साथ अटैच हो गई है, काफ़ी इनकी सेटिंग सेटिंग हो गई है, दोनों एक दूसरे से प्रेम करने लगे हैं। अब पोर्शिया भी इसे खोना नहीं चाहती, तो वो चाहती है कि ये पहेली जो है कैसे सुलझाएगा, अगर इस ये पहेली जन पहेली जो है वो ना बूझ पाया तो उसकी शादी नहीं हो सकेगी। तो खैर वहाँ पे ये होता है कि किस्मत देखें कि उसने जो है bassanio के सामने जब वो बॉक्स रखे जाते हैं तो वो लेड वाला बॉक्स ही चूज़ कर लेता है, यानी उसका किस्मत के उसने वही बॉक्स चूज़ कर लिया और वो उससे शादी के लिए रजामंद। तो इस तरह से जो है फिर वो जो पोर्शिया होती है वो उसे अपनी रिंग देती है, रिंग पहनाती है उसे। अब इधर से क्योंकि तीन महीने का टाइम ख़त्म यानी कि पूरा हो जाता है, तो Antonio से वो shylork पैसे मांग रहा होता है और उधर से जो shylork की बेटी होती है जेसिका, वो Antonio और उसके वैसे bassanio के फ्रेंड्स के साथ फ्रेंड के साथ जो उसके उसे प्रेम करती है तो उसकी काफ़ी सारी जायदाद लेकर उसके साथ भाग जाती है। तो shylork उसका को वो गुस्सा होता है सारा, और वो जो है वो अब यही गुस्सा निकालना चाहता है Antonio का एक पाउंड फ्लैश यानी निकाल कर, यानी उसका गोश्त निकाल कर। तो ये मामला जो है काफ़ी हद तक बढ़ जाता है, क्योंकि Antonio की उधर से खबर आती है कि शिप्स जो है उसके वो कहीं खो गए हैं, वो वापस नहीं आ सके। तो फिर जैसे ही उसे पता चलता है bassanio को, bassanio वापस आने लगता है, लेकिन bassanio जो है पोर्शिया को नहीं बताता कि क्या मसला है वहाँ पे पीछे। तो पोर्शिया को खुद ही कुछ ना कुछ समझ आ जाता है कि ज़रूर कोई ना कोई गड़बड़ है। तो वो जब वो चला जाता है bassanio अपने दोस्त Antonio के पास वहाँ पे, तो फिर पोर्शिया जो है उसे भी दौलत भी काफ़ी सारी जो है दे के भेजती है bassanio को कि ये लो, ये ले जाओ तुम, तुम्हारे काम आएंगे पैसे वगैरह। तो अब जब वहाँ पे जाता है bassanio, तो वहाँ bassanio जो है shylork को तीन गुना ज़्यादा पैसा की ऑफ़र करता है, जो उन्होंने लिए थे तीन हज़ार ducats, उससे भी तीन गुना ज़्यादा ऑफ़र करता है। लेकिन shylork राज़ी नहीं होता, वो कहता है कि नहीं तुम, मैं सिर्फ इसका एक पाउंड गोश्त ही काटूंगा। तो वहाँ पे Antonio जो है वो राज़ी हो जाता है, वो कहता है ठीक है तुम काटो। लेकिन अब जो है जब वो काफ़ी अरसे तक यानी कि वो वापस नहीं आता bassanio, तो फिर क्या होता है कि वो Portia अपनी मेड के साथ वकील का और जज का वगैरह का रोल करके वहाँ पे आती हैं। तो वहाँ पे जब वो जाती हैं, वो वकील बनकर आती है Portia, तो वो कहती है कि shylork ने को कोई हक नहीं है कि वो किसी की जान ले, यानी कि किसी किसी सिटीज़न की वो जान नहीं ले सकता पैसे के मामले में। लिहाजा अब shylork की ये सज़ा है कि ये इसकी हाफ़ दौलत जो है, इसने गलत स्टेप उठाया है, तो इसकी हाफ़ दौलत जो है कि ये किसी के खून का एक कतरा भी नहीं बहा सकता, इसने जो है ना गलत फ़ैसला दिया है, ये क्यों उसके पीछे पड़ा हुआ है। वो वकील का रोल बन के यानी प्ले करती है। और ये इसकी जो आधी जायदाद है वो हाफ़ जो है उसे Antonio को मिलनी चाहिए और हाफ़ जो है वो आ, उसकी बेटी जो भाग गई थी उसे मिलनी चाहिए। तो shylork को तो और गुस्सा आ जाता है और ये सब, लेकिन फिर भी क्योंकि वहाँ पे उसे ये सब मानना था मानना था क्योंकि वो वकील बनकर आई थी। और जब वो जाने लगती है तो एंड वो bassanio जो है उसे ऑफ़र करता है, उसे अभी भी पता नहीं चला कि वो यही वही Portia ही है उसकी मेड। तो वो कहता है कि अच्छा वकील साहब अपना अपना मुआवजा तो लेते जाइए, आपने मेरे दोस्त को की जान बचाई है ये सब। तो वो कहती है नहीं नहीं मुझे पैसे नहीं चाहिए। तो वो अजीब सी फरमाइश कर देती है, वो कहती है कि मुझे ना तुम्हारी ना रिंग चाहिए जो तुमने पहनी हुई है। वो रिंग तो उसे Portia ने दी होती है और वो उसने उससे वादा किया होता है कि तुम इसे कभी कहीं भी गुम नहीं करोगे, खोगे नहीं। तो वो उससे वादा कर लेता है, लेकिन वो पहले तो नहीं देना चाहता, लेकिन क्योंकि उसने उसका दोस्त Antonio जो है वो कहता है कि तो देखो उसने तुम्हारे दोस्त की ना जान बचाई है, लिहाजा तुम उसे दे दो वकील साहब को ना। तो वो जो है <clears throat> वो दे देता है bassanio, उसे रिंग वो दे देता है। तो वो चली जाती है वकील Portia जो है वो। फिर जब दोबारा Portia के पास जाता है, क्योंकि bassanio को नहीं पता होता कि ये वही Portia ही थी वकील साहब, तो वो जब जाता है तो Portia जो है उसे कहती है कि मेरी रिंग कहाँ है, तो वो उसे नहीं, वो तो परेशान हो जाता है। वो फिर काफ़ी उस पर गुस्सा करती है, यानी कि दिखावे के लिए कि तुमने मेरी रिंग रिंग खो दी ये वो। तो फिर वो एट द एंड उसे बताती है कि वो असल में ना वो तुम्हारी रिंग मेरे पास ही है, वो वकील जो था वो मैं खुद ही बन के आई थी और वो कोई और नहीं था, लिहाजा तुम्हारी रिंग मेरे पास है, तुम परेशान मत हो। तो यहाँ पे सब कुछ हैप्पी एंडिंग हो जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर जो उसकी वो होती है यानी सबकी हैप्पी एंडिंग हो जाती है। और इधर से Antonio की भी खबर आ जाती है कि Antonio का जो शिप्स वगैरह थे वो सही सलामत वापस लौट आए हैं, यानी उसका पैसा वगैरह सब आ चुका है। तो ये थी इसकी स्टोरी, यानी इसमें कुछ ट्रेजिक एलिमेंट्स भी थे, कुछ जो है इसमें कॉमिक एलिमेंट्स भी थे। तो कॉमिक एलिमेंट्स में अगर देखा जाता है वो बेलमोंट जो है Portia is awash with suitors, her father left a will stipulating each of her suitors must choose, कि वहाँ पे क्या कोई क्या करेगा, कोई कौन सा गोल्ड का यानी उठाएगा, कोई जो है सिल्वर का किसी ने उठाया। तो ये सारे जो है कॉमिक थे। और ट्रेजिक एलिमेंट्स में अगर देखा जाए तो Antonio शिप्स जो है वो रिपोर्टेड लॉस्ट एट सी, कि वो खो गई हैं ये सब। तो ये थी आज की story. I hope it's clear to all of you. Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।